सो हेलो और नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत हैं आपका आपके अपने योट्यूब चैनल पर गाईज आज के हमारी वीडियो होने वाली है आपके फेस्बुक से जुड़ी एक प्रोवलम के सोल्यूशन पर अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए है और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है बैल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो प्लीज बैल आइकन को प्रेस कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ताकि आपको हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन उसी option के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ वो आपको कहां पर दिख जाता है आपको guys उपर की तरफ जापर ये home का button आपको देखने को मिल जाता है वीडियो watch का button आपको देखने को मिल जाता है तो third number पर आपको ये marketplace वाला भी option देखने को मिल जाता है उसी प्रकार गाईज जब आप इन तीन लाइनों पर कलिक करते हैं और आप यहाँ पर आ जाते हैं तो आपको यहाँ भी Market Place का Option देखने को मिल जाता है यहाँ प्रकार आपको अलग-अलग category दी गई है Sale और Buy के आपको यहाँ पर Options मिल जाते हैं यहाँ पर गाईज क्या होता है आज कल बहुत से लोगों को कुछ Errors हो जाते हैं देखिए वो किस परकार के Errors आपको Show हो जाते हैं उन्ही Errors को किस परकार आप Solve करेंगे वही महाँ आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ या गाईज यू कैनोट बाई और सेल आइटमस ओन फेस्बुक इस तरह की Error आपको देखने को मिल जाते हैं तो इनका सोल्यूशन मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ तो गैज जादा समय ना गवाता हूँ शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को आपको बता देते हैं आपको किन स्टाप्स को फोलो करना है ताकि गाईज आप इस मार्केट प्लेस वाले ओप्सन को इनेबल कर पाओ लेकिन गैज वीडियो में आगे बढ़ने हैं पहले मैं आपको एक बात और बता दूँ यहाँ पर इस प्रकार के ये एरर आपको क्यो दिखाई देते हैं अब देखिए गाईज इसके solution के बारे में बात करते हैं इसके solution के लिए हमें क्या करना है अपने Facebook को open कर लेना है और इस तरह का जो भी एरर आपको दिखाई देता है आपको उसका screenshot ले लेना है उसके बाद गाईज आपको three lines right side में मिलती है उपर की तरफ आपको इन पर tap कर देना है उसके बाद गाईज नीची तरफ स्क्रोल करना है और आपको इहाँ पर setting and privacy का option और help and support और also from facebook वाली option देखने को मिल जाते हैं आपको help and support पर click कर देना है उसके बाद गाईज आपको रिपोर्टे problem पर tap करना है तो आपके सामने कुछी इस तरह का इंटरफेस आजाएगा आपको continue to report ये problem पर click कर देना है तो गाईज आपको यहाँ पर कुछ सेकंड का वेट कर लेना है उसके बाद इस तरह का इंटरफेस निकल कर आ जाएगा आपको गाईज यहाँ पर एक option देखने को मिल जाता है marketplace वाला आपको justice पर click कर देना है उसके बाद गाईज आपके सामने कुछ इस तरह का option आ जाता है आपको यहाँ पर जो आपकी problem उसको describe कर देना है आपको क्या लिखना है देखिए वो भी मैं आपको यहाँ पर पता देता हूँ आपको गाईज यहाँ पर लिख लेना है high facebook team in my facebook account you can't buy or sell items on marketplace error occurred please fix this issue as soon as possible उसके बाद गाईज आपको यह cross वाला button है इस पर click कर देना है और यहाँ पर जो आपने screenshot लिया है उसको आपको यहाँ पर attach कर देना है और गाईज आपको उपर शेज जो यह arrow का निशान शो होता है आपको इस पर click कर देना है इस से गाईज क्या होगा जो आपकी problem है यह facebook team के पास पहुंच जाएगी और गाईज अगर आपने फेस्बुक कमटी गाईडलाइन्स का उलंगन नहीं किया हैं तो हो सकता है within one week के अंदर आपका जो यह account है यह enable हो जाए अगर आपने कमटी guidelines का उलंगन किया हैं तो हो सकता है गाईज 90% तो चांस है कि आपका जो यह marketplace व अगर हमारे इस तरीके से आपकी कोई हैल्प होती है आपका मार्किट प्लेस वाला ओप्सन इनेबल होता है तो प्लीज कोमेट जरूर कीजिए गा तो गाइज आज किस वीडियों बस इतना ही मिलते है एक नई वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइ फ्रेंड्स लव यू टेक केर